निवास आई जात प्रमाणपत्र के नाम पर तहसील में मची लूट पांसो रुपिये न देने पर लेक पाल पर लगा रिपोर्ट काटने का आरोब नामांकर में लगने वाले आई वन निवास प्रमाणपत्र के लिए एक बार फिर तहसीलों में लूट घसोट शुरू हो गई है राजो सुकर्मी रिपोर्ट लगाने की नाम पर तो एंजियो प्रमाणपत्र जल्दी बना कर देने के नाम पर आवेदकों को लूट रहे हैं इसका खुलासा उस समय हुआ जब रिपोर्ट लगाने पर लेक पाल ने पांसो रुपे की मांग आवेदक से कर दी उसने जब देनी से मना किया तब से अभी तक उनका प्रमारपत्र नहीं मिल पाया है जिस से उनको चुनाओं के दावरान समस्याओं का सामना करना पढ़ रहा है दिलीब दिवाकर जो कि प्रत्यासी के पती हैं उनका कहना है कि मेरा काम रिस्वत लेने के चक्कर में नहीं किया जा रहा है उनको फोन किया जवाब नहीं आया आलम ये है कि जब WhatsApp से उनसे बात करने की कोशिस की तो उनकी हकीकत देखने को मिली लेखपाल ने लिखतम कहा है कि आप अपना काम अपने आप कराओ यह है कि भेस्टाचार इतना बढ़ गया है कि अब सरकारी करमचारी भी लिखतम गलत बोलने लगे हैं इसका मतलब यह हुआ कि इनको किसी का डर नहीं है विरो रिपोर्ट सिटी टीवी 24 न्यूज